पोदी जी बोले थे न, कि हम बोले थे, अरे बोलिये न महराज, आपको भी बोलना परेगा याद रखियेगा इस बात को, इस सब की बारी आएगी इस बात को याद रखियेगा, अरे हमारे लिए क्या है, जब तक जेल में चना रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, मंतरी का ब बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहा मम्मी दूद पिला दो दूद पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्मीडा पर बिठा दूदा दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अलवीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखियेगा इस बात को याद रखियेगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाफ हैं हम उस खिलवार के खिलाफ क्यों है हम कि आपने इस देश को सपना दिखा करके आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है यह हम नहीं बोले थे प्रणमंत्री जी बोले थे कि हर साल दो करोन नौकरी दी जाएगी क्या मीडिया भाहले मोदी जी बोले थे न कि हम बोले थे अरे बोलिये न महराज आपको भी बोलना परेगा याद रखिएगा इस बात को सब की बारी आएगी इस बात को याद रखिएगा अरे हमारे लिए क्या है जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बारी सब की आएगी इस बात को याद रखिएगा कहे थे न मोदी जी कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे बोले थे कि नहीं बोले थे अरे बोलिए ना आप कॉंग्रस के कार करता है भाजपा के थोरे हैं कर डर जाएंगे बोलिए बोले थे ना बोले थे ना कि महंगाई कम होगी बोले थे ना खाते में पंद्रे लाख रुप्या आएगा बोले थे ना अच्छा दिन आएगा आया क्या मोदी जी के स्टाइल में पूछूं क्या आया क्या अब नया जुमला आया है अब नया जुमला आया है कि हम अगनी पथ ले करके आए हैं एक भाजपा का निता इमानदार है के लास बिजय बर्गिया को धन्यवाद देना चाहिए कम से कम उसने इस देश के नौजवानों की संका दूर कर दी उन्होंने बता दिया बाजपा की नई योजना है तक यार बाजपा उफिस में सभी नोजवान बनेंगे चोकीदार यही योजना है ना लेकिन मैं कहता हूँ बिजे वर्गिया जी आपका बेटा बल्ला भूध बढ़िया चलाता है अपसद पे बैट चला रहा था उसको बीजे पी ओफिस में क्यूं नहीं सिकुरिटी गार्ड बना देते हैं मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी मंत्री का बेटा बनेगा बिसी सियाई का सेक्रेटरी और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपो आफिसमे सिकुरिटी गाड हाइरे हिपोक्रेसी इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना और बैमानी किसको कहते हैं देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया सब कुछ किया इस देश ने लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किये हैं और ये देश की जो परिस्थिती है इस परिस्थिती पे मुखड ओकर के हमारे नेता बोलते हैं इस बात का हमको गर्ब है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लरता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चोकीदार मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चोकीदार ये चोकीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे है क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविष्ट को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं ये जो अगनीपत योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अगनीपत योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिरेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नमबर एक सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब तीसरा साल है 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया? बहाना दिया गया कि कोडोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी, कोरोना था तो चुनाव लर लिये बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिये सब जगा चुना हो गया, उत्तर प्रदेश का चुना हो गया बुल्डोजर बाबा आगे, लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई ये बैमानी है कि नहीं है? रोजगार देने में कोरोना है, अचुनाव लरने में कोरोना नहीं है, और अगर आप बेकलोग को देखेंगे, पचास हजार को अगर मान लें, तब भी देर्ध लाख बहाली होनी चाहिए थी. देर्ध लाख ये बहाली नहीं कर रहे हैmente, देर लाख बहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे हैं उपर से ये एक नया योजना ले करके आ गए हैं तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहा मम्मी दूध पिला दो, दूध पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्मीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को ये नहीं कहता है कि मम्मी दूध पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अल्मीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोड नौकरी इन्होंने हर साल दो करोड नौकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना ले करके आ गए है पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताईए कि अगनी पत्च के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खराबी होती है उसका खराबी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा-अच्छा ही बताता होगा आप ट्रेन में जब जाते होंगे, बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाईएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकलेगा यह जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाप हैं यह सत्यागरह दो लोगों के बीच में हैं जावेद अक्षितर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में आवाजें दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठ़्े हुए हैै एक वह आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पे खड़ा है वो जंतर मंतर पे बैठा हुआ है वो सत्यागरह कर रहा है और ये सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है जो जूट है कि ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रह कि समझा रहे हैं लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि देश में, अगर सारी सार्वजनिक संपत्तिं को बेच दिया गया, तो देश का क्या होगा एक बार आप इस बात पर विचार कीजिएगा कि अगर Air India नहीं रहेगा अगर नहीं होगा Air India तो क्या करेंगे जोती रादित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आप हमको बताईए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए सरकारी PSNL नहीं होना चाहिए इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधानमंत्री लेकर के ढोल बजाएंगे फिर सरकारी परधानमंत्री भी क्यों होना चाहिए सरकारी संसद भी क्यों होना चाहिए देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय संपत्ती देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय सेना देश का मतलब होता है देश के लोगों का सम्मान इसलिए मैं आप तमाम लोगों से यागरह करने के लिए आया हूँ Congress Party की लड़ाई सिर्फ अपने नेता को बचाने की लड़ाई नहीं है Congress Party की लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मौलाना अबुल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की दा लडाई है Congress Party को ले करके भाजबा लगातार प्रचार करती है कि अगर Congress किसी चीज का विरोज कर रहा है तो सही होगा तो आप बताइए हम भाजबा का विरोज करते हैं देश के संबिधान का समर्थन करते हैं और उस संबिधान को हमने बनाया है Congress Party ने बनाया है इसलिए कहावत कही जाती है जाके पैरन फटे बिवाई वो का जाने फीर पड़ाई जो पार्टी देश को आजादी दिलाई है वही पार्टी इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है इसी आसा और उम्मीद के साथ कि सत्य और हिंसा के रास्ते पर चलेंगे सत्यागरह के रास्ते पर चलेंगे जूट को हराएंगे जूट पे सच भारी है सत्यागरह जारी है यह सत्यागरह जारी रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद